पत्रं यत्र विहायसि प्रविपुले स्थातुं क्षणं न क्षमं। तत्रास्ते गुणरत्नरोहणगिरि यो देवदेवो महान्। चित्रं नात्र करोति कस्य मनसा दृष्टा पुरे श्रीपुरे। सश्री पार्श्वजिनेश्वरो विजयते दिग्वाशिषां शासनम्। पत्र टिके न जहाँ अधर में गुण रत्नों का गिरिवर हो। कितना विस्मय किसे नहीं हो, चलो देख लो शिरपुर को। देवों के भी देव पार्श्व जिन अंतरिक्ष में शांत रहे, युगों युगों तक दिगंबरों का जिन शासन जयवंत रहे। महायोगी पार्श्वनाथ भगवान को नमोस्तु करते हुए आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर योग के संदर्भ में मैं आपके लिए कुछ बताना चाहता हूँ। जैन दर्शन में विपुल साहित्य योग के का है। सबसे पहले हमारे आचार्य कुंद कुंद देव ने अपनी योगी भक्ति के अंतर्गत तीन योगों का वर्णन किया है, ग्रीष्म योग, वर्षा योग, शीत योग। तत्वार्थ सूत्र में योग का वर्णन करते हुए कहा गया है कि योग दो प्रकार के होते हैं, एक कर्म का आश्रय कराने वाला योग होता है तो वहीं पर दूसरा योग शुभ कर्म साता वेदनी का आश्रय बंद कराने वाला होता है। उस योग के लिए क्षमा, शांति योग, समाधि का एक पर्यायवाची बताया गया है। आचार्य स्वामी कार्तिकेय जी ने अपने ग्रंथ में योग का बहुत विशेष वर्णन स्वामी कार्तिकेय अनुप्रेक्षा में किया है। अनुप्रेक्षा ग्रंथों में योगों का वर्णन मिलता है और योग शब्द से हम सबसे पहले एक चिंतन कर लें कि जैन दर्शन का सबसे बड़ा योग का ग्रंथ ज्ञानार्णव ग्रंथ है, जिसे आचार्य शुभचंद्र जी ने लिखा है। योग हमारे यहाँ जैन दर्शन में योग को सबसे पहले माना गया, इसलिए उन्होंने कहा योग सार एक ग्रंथ है, जिस योग सार ग्रंथ में ये कहा गया है, जो जाने, उन्होंने ये कहा है नित्य निरंजन नानमय परमप्य नवेवी। योगी वही होता है, महायोग धारण करने वाला वही होता है जिसके अंदर से क्षमा और इसके पंथ करुणा हो। क्षमा जिसकी सखी होती है, क्षमा करुणा साथ में जिनकी चलती है, वह महायोगी होता है और उस महायोगी के ही योग की प्रक्रिया शुरू होती है। और आज हम सब लोगों के लिए योग की प्रक्रिया शुरू करने के पहले ये समझ लेना पड़ेगा कि हमें योग क्या चीज़ है। चलते हैं योग के लिए समझने के लिए। युजुर धातु से योग शब्द बना है, जिस योग शब्द का अर्थ होता है कि आत्मा को परमात्मा से जोड़ना ही योग है। गीता भग, श्रीमद् भागवत गीता में कहा है, कर्मों में कुशल होने का नाम योग है। योग संन्यास योग होता है। इसके उपरांत योग जो होता है, हमारे कई प्रकार के योग होते हैं। ज्ञान योग होता है, कर्म योग होता है, भक्ति योग होता है। आचार्य समंतभद्र देव ने अपने स्वयंभू स्तोत्र नामक ग्रंथ में तीनों प्रकार के योगों की चर्चा की है और उन्होंने इस भक्ति योग, कर्म योग और ज्ञान योग के समन्वय करने का प्रयास किया है। योग के आठ अंगों में आसन सब ज़्यादा आज प्रसिद्ध कर दिया गया है, जबकि आसन एक अंग है योग का, आसन पूर्णता नहीं है। प्राणायाम भी एक अंग है, लेकिन सबसे पहले यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान और समाधि, ये आठ अंगों में सबसे पहले यम आता है। यम में अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, ये पांच यम बताए गए हैं। और ये अठारह पुराणों में, जितने भी पुराण हैं उन सब पुराणों में इन पांच यम का वर्णन मिलता है, नियम का वर्णन मिलता है। आसन ढाई सौ प्रकार के होते हैं, प्राणायाम पचास प्रकार के होते हैं और धारणाएं होती हैं और प्रत्याहार होते हैं। इसके साथ साथ ध्यान और समाधि, ध्यान योग बहुत बड़ा योग है, लेकिन आज ध्यान योग के लिए जो है ना, लोगों ने ध्यान योग की दुकानें खोल ली रखी हैं और इन दुकानों के माध्यम से लोग ध्यान को चलाना चाहते हैं, लेकिन ये ध्यान सही ध्यान नहीं है, क्योंकि ध्यान के शिविर नहीं लगाए जा सकते हैं, ध्यान की प्रक्रिया पूर्ण की जा सकती है। तो आओ हम आज योग के इस दिन पर, कल हमने एक अभिषेक योग किया, जिस योग के अंतर्गत भगवान पार्श्वनाथ का दिगंबरों ने शांतिपूर्वक सैकड़ों लोगों ने, बल्कि हजारों लोगों ने कल अंतरिक्ष पार्श्वनाथ सिरपुर का अभिषेक किया और ये भक्ति योग का एक बहुत बड़ा आधार बनता है, क्योंकि जब हम भक्ति की योग करते हैं तो पूजन करते हैं, Aarti करते हैं, प्रक्षाल करते हैं, अभिषेक करते हैं और भक्ति में हम भगवान के गुणों का आराधना करते हैं और परमात्मा का ध्यान करके हम भक्ति योग की पूर्णता करते हैं।